आदरणीय भाइयों एवं बहनों शाना की कहानियों में आपका हार्दिक स्वागत है। आज मैं बयासीवा संस्करण प्रस्तुत करने जा रहा हूँ। कहानी में संतान को सुसंस्कार न देने पर किन परिस्थितियों से सामना करना होता है, उस पर प्रकाश डाला गया है। आगे, हाथरस में एक पोस्टमैन था। परिवार में उसकी पत्नी पत्नी व इकलौता एक संतान, नाम नंदलाल। कम वेतन पर कठिन परिस्थितियों के बावजूद उसने बेटे को हाथरस पॉलिटेक्निक से सिविल ब्रांच से डिप्लोमा कराया। बाद में किसी तरह आगरा से बीए भी करा दिया। मेधावी एवं परिश्रमी होने के कारण उसका चयन बॉम्बे में एक बड़ी कंस्ट्रक्शन कंपनी में सिविल इंजीनियर के पद पर नियुक्ति पा गया। लड़के की नौकरी व योग्यता के कारण शादी भी किसी अच्छे परिवार में हो गई। अब लड़का पत्नी के साथ बॉम्बे में ही कंपनी द्वारा दिए एकोमोडेशन में शान शौकत से रहने लगा। माता पिता को भी कई बार बॉम्बे आने को बुला चुका था। पिता तो चाहते थे कि बेटे के साथ कुछ दिन रहकर आवें, लेकिन हर बार उनकी पत्नी ही जाने को मना करती रही। बोलते, बेटे बहू को स्वतंत्र ही रहने दो, हमारा वहाँ जाना उचित नहीं होगा। थोड़ी सी ज़िंदगी बची है, उसे यहीं अपने पुश्तैनी मकान में रहकर ही बिता देंगे। दैनिक खर्चे के लिए पेंशन आती ही है, हमारी कोई विशेष ज़रूरतें भी नहीं है। इस प्रकार कहकर पत्नी बॉम्बे जाना टालती रही। एक दिन पत्नी का हृदय गति रुक जाने से अकस्मात देहांत हो गया। बेटा पत्नी सहित हाथरस आया। तेरहवीं के उपरांत पिता को अपने साथ चलने का आग्रह किया, अब यहाँ आपके रहने में खाने पीने की तकलीफ़ होगी, अतः मेरे साथ चलने के अलावा अब आपके पास कोई विकल्प नहीं है। पुत्र के सुझाव पर पिता बॉम्बे जाने को राजी हो गए। वैसे भी बेटा काफ़ी दिनों से पिता को अपना वैभव दिखाने को व्याकुल था। कोठी पहुंचकर पिता घर में बिछे मोटे कालीन को देखकर रुक गए तथा पूछा कि मेरे जूतों से कहीं कालीन गंदा तो नहीं होगा ना? जूते हाथ में उतार कर अंदर आना होता है क्या? प्रत्युत्तर में बेटे ने पिता को आग्रहपूर्वक निसंकोच ड्राइंग रूम में अंदर आने को कहा। सोफे पर बैठने को इशारा किया।
पिताजी जैसे ही सोफे पर बैठे, उसकी गद्दी इतनी सॉफ्ट थी कि वह सोफे से एकदम उठकर खड़े हो गए। बड़ी मुश्किल से उन्हें सोफे पर बिठाकर चाय नाश्ते के उपरांत बेटे ने पिता से कहा, अब आपको बाकी की कोठी भी दिखलाता हूँ। पिता को विज़िट करते हुए बतलाया, यह बच्चों का कमरा है, यह पेट एनिमल का कमरा है, यह हमारा बेडरूम कम ड्रेसिंग रूम है, हमारे कमरे से सटा हुआ विशेष मेहमान के ठहरने का गेस्ट रूम है, यह kitchen attached with store room है एक्सेट्रा एक्सेट्रा ऊपर छत पर ले जाकर बतलाया कि पिताजी यह कबाड़ खाने का कमरा है। घर का जो भी स्पेयर या बेकार सामान है, वो यहाँ रखते हैं। वैसे साल में दो बार यहाँ की सफ़ाई भी करवाते हैं। इसके अलावा इसी लाइन में एक टॉयलेट और एक बाथरूम भी बनाया हुआ है। यह कहकर अचानक कहीं से फ़ोन आने से लड़का पिता को छोड़ नीचे चला गया। पिता ने देखा वह एक चारपाई बिछी हुई है, जिस पर उनका थैला रखा हुआ था, जिससे उन्हें यह समझ से देर नहीं लगी कि अब उन्हें इसी कबाड़ खाने में रहना होगा। नौकर द्वारा ऊपर खाना भिजवा दिया गया। पिताजी ने महसूस किया कि घर में एनिमल पेट जो अभी तक है ही नहीं, लेकिन उसके लिए तो कमरा नीचे मौजूद है, लेकिन उनके लिए जगह कबाड़ खाने वाले कमरे में ही है। बेटे की अपने प्रति इतनी उदासीनता महसूस कर पिता ने रात को ही मौका देख चुपचाप अपना झोला उठा स्टेशन की ओर रवाना हो गए। रास्ते में जब टटोली कि हाथरस वाले घर की चाबी हिफाजत से रखी हुई है ना ताता बेटा पिता को चाय देने के लिए जब ऊपर कबाड़ रूम को खोल कर देखा तो पिता मौजूद नहीं थे। इधर बाथरूम टॉयलेट में भी न पाकर समझ गया कि वह पिता है, कबाड़ नहीं। उन्हें कबाड़ समझना मेरे जीवन की सबसे बड़ी भूल थी। वापस हाथरस पहुंचकर पिता ने विचार किया कि पत्नी हमेशा सही ही कहती थी, लेकिन मुझे अब महसूस हुआ जो अपने व्यवहार से आपका परोक्ष रूप से दिल दुखाए, उनसे दूरी बना लीजिए। उनको गाली या ज्ञान देकर अब अपना सिर्फ़ समय नष्ट करेंगे, क्योंकि यही उनका चरित्र है, वो ऐसे ही रहेंगे, चाहे फिर वह आपकी संतान ही क्यों ना हो। जरा सोचें, हरी मिर्च को तीखे होने की वजह से कभी गाली देते, कभी गाली नहीं देते, और न ज्ञान देते हैं। स्वयं को टटोलें और जीवन पथ पर आगे बढ़ें। शांति एवं सफलताएँ आपकी प्रतीक्षा में हैं। बंधुओं, मेरी कहानी आपको कैसी लगी? यदि रुचकर लगे तो प्लीज़ फॉलो करें। धन्यवाद।